क्या आप भी हैरान है ये देख कर घर पर माबाप, बड़े हमेशा यही सिखाते हैं स्वार्थी मत बनो और पारूल मैं क्या कह रहे हैं स्वार्थी बनो क्या ये वर्ड स्वार्थी सच में इतना बुरा है आप सभी स्टूडेंट्स अभी फोन चला रहे हैं आपके हाथ में फोन है वहां नीचे वीडियोज में एक सजेशन में एक वीडियो आया है फणी सा वीडियो है आप सभी का मन कर रहा है उसको देखने का तो क्या ये आपका स्वार्थ नहीं है? आपको दो मिनिट का प्लेजर चाहिए क्या ये आपका स्वार्थ नहीं है इसलिए आप वो वीडियो देखना चाहते हैं स्वार्थ ही तो हम सभी है बिना स्वार्थ के कुछ नहीं करते तो जब स्वार्थ करना ही है तो एक ऐसा स्वार्थ किया जाए जिससे आपकी पूरी जिंदगी, पूरी लाइफ बदल जाए, पूरी लाइफ आपकी सवर जाए, आपकी, आपके माबाप की, आपके बच्चों की, हर माबाप का सपना होता है कि उसका बच्चा एक अच्छे स्कूल में जाए, अच्छी एजुकेशन मिले और वो कामयाब हो जिन्दगी में, क्या आप नहीं चाहते ये, चाहते हैं न, कि मेरा बच्चा इस फलाने फलाने स्कूल में जाए, यहाँ पर बेस्ट एजुकेशन सिटी की मिलती है, वहाँ जाए, आज मा का बर्थडे है, शॉपिंग मॉल से उनके लिए गिफ्ट लेकर आना है, जाकर रेट टैक आपको चेक करने की जरुरत ना पड़े, MRP ना देखना पड़े आपको, कैसे होगा ये, जब एक बहुत अच्छे ही नोकरी तुम लेलोगे, क्या नहीं चाहते हैं आपकी आपके माबाब भी एक आराम रायक जिन्दगी जीए, आज तक वो इतना स्ट्रगल करते आ र गई है, जरुरत है थोड़ा थोड़ा आराम से, थोड़ा रेस्ट करने की, क्या आप नहीं चाहते कि आपके जिंदगी भी बहुत थोड़ी सी, थोड़ी आराम दायक हो जाए, आपके बच्चों के लिए आप जो चाहते हैं वो कर पाए, जिन चीज़ों के लिए आप तरस है कि अगर आज के समय में आप एक bank PO बनते हो on an average में बात कर रहे हूँ यहाँ पर अगर आप एक bank PO बनते हो तो आपकी लगभग salary in hand salary बाकी चीजों की बात नहीं कर रहे हूँ in hand salary आपके 50,000, 50,000 हो और जब तक आप retirement का समय आएगा जब तक आप retire होंगे तब तक आपकी salary पता कितनी हो जाएगी धाई लाक रुपए जी हाँ धाई लाक क्या इससे बड़ा motivation कुछ और हो सकता है अब अपने बच्चों की अपने माबाब की जिन्दगी को बदल पाओगे कैसे इन 6 महीने दिन रात एक करने से आप सभी ने एक चीज़ notice की है अभी इस समय पर सभी YouTube चैनल्स पर बहुत कम व्यूज आ रहे है बच्चा बहुत कम है बहुत कम पढ़ रहा है यही अगर हम 3 महीने पहले की बात करें तो बहुत बच्चे थे बहुत व्यूज आते थे विडियोज पर अभी आजकल नहीं आ रहे अभी यही एक notification आने दो तुम एक update आने दो कि तुम्हारा upcoming paper इसको है व्यूज दस गुना हो जाएंगे सबसे बड़ी दिक्कत ही है कि बच्चे को पता ही नहीं है कि करना क्या है यह जो 6 महीने हैं यह सबसे जादा जरूरी है अगर इन 6 महीने तुम मेनत कर लोगे एकदम जम कर पूरे जिंदगी सवार लोगे अपनी लेकिन वही बात बच्चा अभी पढ़ता नहीं है बच्चा कब पढ़ेगा जब notification आएगी तब अपना pen copy उठाएगा तब थोड़ा दिमाग लगाएगा question में और तब जब लगेगा अरे practice कर रहा है questions यहाँ पर ये गलत हो रहा है यहाँ पर puzzle गलत हो रही है यहाँ पर arithmetic का question नहीं बन रहा है अरे अब मैं क्या करूँ क्या आपको भी इसी भीड का हिस्सा बनना है जो सही समय है अब सही समय में मेनत कर लो जिन्दगी सवर जाएगी बैंकर बन जाओगे तो जिन्दगी सवर जाएगी इससे बड़ा motivation मुझे नहीं लगता कि कुछ हो सकता है तो स्वार्थी बनो लेकिन कौन सा स्वार्थ वो तुमको देखना है तुमको दो मिनिट की खुशी चाहिए सिर्फ विडियो देखकर तुमको डिस्ट्राक्ट होना है ये करना है वो करना है उस दो पल के लिए दो पल के pleasure के लिए तुम अपनी पूरे जिंदगी का प्लेजर को क्या कर रहे हो नजर अंदाज कर रहे हो पूरे जिंदगी जो तुम आराम से निकाल सकते हो एक अच्छी सैलरी जब तुम्हारी होगी अपने आसपास तुम्हारे माबाब, तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे साथ खुश रहेंगे, उसकी चिंता करो, ये सब distractions है, phone यूज करना है, Instagram चलाना है, ठीक है, हर चीज की एक limit होती है, अगर तुम इनी सब चीजों में ही रह जाओगे, तो फिर बड़ी race में क्या करोग बड़ी race में पीछे रह जाओगे, तो स्वार्थी बनो, और देखो, एक ऐसा स्वार्थ, एक ऐसा स्वार्थ करो, जिससे तुम्हारी पूरी जिंदगी सवर जाए, तुम्हारे माबाब के जिंदगी सवर जाए, स्वार्थी बनो, और खुद पहचानो, खुद देखो कि क कौन सा स्वार्थ तुम्हें करना है किस टाइप का स्वार्थी तुम्हें बनना है खुद से देखो